All right, Samsung lovers के लिए good news है, Samsung की तरफ से Samsung Galaxy M series का नया smartphone, Samsung Galaxy M35 5G officially launch कर दिया गया है, अलग कि ये जो smartphone है इंडिया पे अभी launch नहीं किया गया है, लेकिन ये जो smartphone है ब्राजील में launch हो चुका है, जैसा वहाँ पर launch हुआ है, वैसा आपको इंडिया पे देखने को मिलेगा, ये जो smartphone है, already Indian BIS पर list हो चुका है, मतलब launch इसका बहुत नजदीग है, probably June के second week ये जो smartphone है, आपको इंडिया में देखने को मिल जाएगा, वैसे भी इंडिया में Samsung Galaxy A55 launch हो चुका है, तो next launch will be Samsung Galaxy M35, तो आज की वीडियो में बात करते हैं, इसी smartphone से जुड़ी सारी चीज़ों के बारे में, क् चैनल को भी तक सब्सक्राइब नहीं किया है, एंड गाइस, ऐसे ही content में अगर आपका interest है, हमारा काम अगर आपको पसंद आता है, तो please चैनल को सब्सक्राइब भी कर लेना, बात करते हैं, फोन के बारे में स्टार्ट करते हैं, फोन के बिल्ड क्वालिटी और डिजाइन स तो मोटा है, फोन बल्की है, हेवी वैट है, थोड़ा सा भारी आपको लगेगा, बिल्ड क्वालिटी आपको decent मिल जाती है, एंड डिजाइन की बात करें तो वही galaxy design आपको मिलता है, जा पर तीन क्यामरा का सेट आप पीछे की तरफ है, एंड फोरेंट में आपको center पंचो शिकायत आपको नहीं आईगी, बात करेंगे डिस्प्ले के बारे में, तो 6.6 इंचेस का यहापर आपको डिस्प्ले दिया गया है, फूल HD प्लस का आपको resolution मिलता है, सूपर AMOLED पैनल दिया गया है, 8-bit का पैनल है, 120 Hz का आपको refresh rate मिलता है, 1000 nits के आपको brightness मिलती है, अच्छा प्रोसेसर है, decent performance आपको दे देता है, 5 nanometer पर बना हुआ है, बढ़िया performance आपको देगा, day-to-day की performance, gaming भी आपको decent करा देगा, तकरीपन 5,90,000 के आपस Android स्कोर साथ है, UFS 2.2 का यहां पर आपको storage दिया गया है, तो performance में आपको शिकायत नहीं आएगी, performance आपको बढ 16MP का macro camera है, rare camera से आप 4K video record कर पाएंगे, 30fps पर, and front में आपको 13MP का selfie camera दिया गया है, camera module decentify, OIS का support है, primary अच्छा है, ultra wide ठीक ताग आपको मिल जाता है, तो camera में आपको शिकायत नहीं आएगी, बात करेंगे बैटरी के बारे में तो 6000 image का बैटरा यहां पर आपको दिया गया है 5nm का chipset, AMOLED का display, 6000 image का बैटरा, backup आपको अच्छा मिलेगा, combination अच्छा है, normal usage पर देर दिन का backup यह जो phone है आपको आराम से निकाल के देगा, 25W की charging को phone support करता है, and as always, charger आपको box के अंदर नहीं मिलेगा, overall battery module आपको decent मिलता है, battery में आपको बहुत ज़्यादा शिकायत नहीं पड़ेगा, चार्ज केने के लिए टाइप से लापोट दिया गया है, 3.5mm jack भी यहाप आपको दिया गया है, side-mounted fingerprint scanner है, face unlock option है, nox की security है, alt-z life मिलता है, security वाइस भी phone बढ़िया रनने वाला है, android 14 पर आपको phone दिया गया है, out of the box, latest android version मिलता है, one UI 6.1 आपको out of the box मिलता है, एंड साथ ही साथ, 4 साल के android अपडेट, 5 साल के security अपडेट, सबसे अच्छी बात, इस बार यहापर आपको dual stereo speakers भी दिये गया है, Dolby Atmos की tuning के साथ में, तो audio quality यहापर आपको बढ़िया मिलने वाली है, एंड साथ ही साथ, hybrid card slot यहापर आपको दिया गया है, जहापर 2 sim card आप के memory card लगा सकते है, overall अगर स्पैसिफिकेशन देखें जाए, स्पैसिफिकेशन अच्छे है, डिस्पले आपको अच्छा मिलता है, क्यामरा अच्छे है, बैटरी बहुत अच्छी आपको मिलती है, इस बार तो studio speakers भी आपको दे दिये गए है, वेरेंट की बात, रजील में तो ये स्मार्टफोन के वल एक वेरेंट में लॉंच हुआ है, 8GB प्लस 256GB, वहां के प्राइस को इंडियान प्राइस में कनवर्ट करते है, तो तक करीवां भाई 30-35,000 रुपे के आसपास बनते है, लेकिन इंडिया में ये स्मार्टफोन आपको 20,000 के अंदर देखने को मि अगर आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज मेक शेवर कि आप चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल नोटिफिकेशन आइकन को प्रेस करें, और वल उप्षिन जरूर से सिलेट करें ताकि हमारे फ्यूचर वीडियोस को नोटिफिकेशन पहुचे आपको त